नमस्कार दोस्तो, इस विडियों आपका स्वागत है दोस्तो इस विडियों में आपको बताऊंगा कि आप अगर जोलोजी इंटरांस एक्जाम इसने का फ्रिपरेशन कर रहे हैं कि क्या क्या topic आपको पढ़ना पढ़ेगा pathfinder का book से कि आपका entrance exam बहुत आसानी से clear हो जाए आपको अगर नहीं पता तो मैं एक telegram का group बनाए हूँ आप लोग जाके join मैं यहां पर देखना पढ़ेगा मेंडिल इन जेनेटिक्स क्या होता है law of inheritance क्या है कितना तरह का होता है दो जो आपका मेंडिल का law है वही आपको पढ़ना पढ़ेगा incomplete dominance क्या होता है multiple allele क्या है यहां से दोस्तों बहुत सरा question आएगा बहुत सरा question क्यों पढ़ेगा तो भाई से बहुत सरा question पूछा जाता है आप अकर छोड़ दीजेगा तो आप पीछे जा रहे है क्योंकि यह competition exam है competitive exam में आपको हर टाम आगर रहना पढ़ता है तेभी आपका selection होता है ठीक है इसके बाद आपको पढ़ना पढ़ेगा वह आपका gene interaction, epistesis क्या होता है यहां से बहुत सरा question पूछा रहाता है तब लोग जरूर यहां पढ़िएगा पेलो ट्रॉपी क्या होता है तो आदेख लिजेगा एक line का होता है सबसे important जो question आतर पूछा रहता है व यह भी आपको पढ़ने का जरूत नहीं है ठीक है आपको जहीं है पढ़ना पढ़ेगा वहां का sex chromosome, sex determination animals, sex link traits, sex limit traits, sex influence traits, pedigree analysis यह चाट topic आपको बहुत अच्छा से पढ़ना है यहां से बहुत सरा question आएगा तो अच्छा से पढ़िएगा दूस्तों यहां से ठीक है उसके अ जो होता है, वो cytoplasmic inheritance होता है, a maternal effect अलग होता है तो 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 अलग होता है आप देख लिजेगा कभी क्रॉस से question पूछ लेता है तो आपका भूस संचते है कि आउट अप सिल्बस है, आउट अप सिल्बस नहीं होता है उसके अलाबा जो आपको पढ़ना पढ़े गा है इवे सब्सक्राइब करने से क्या होगा एक अफिलेशन इन होता है एक यह सब डेक्टेज को पर रैंपिंग होता है किटना होता है यह सब तेलोमी एप्लिकेशन इस इंपॉर्टन रोलिंग सर्कल इतना इंपॉर्टन नहीं लेकिन आपको याद रखिया गाँ पर जितना भी रेप्लिकेशन में इंजाइम उस होता है वह बहुत इंपॉर्टन है इंजाइम क्या क्या है अब अच्छा से पढ़िया गया दूस्तों करें रेखियर से कोषिन आता है उसके अलाबा देनना पढ़ेगा वह वहों गया आपका ट्रांस्किप्शल में पढ़ना पढ़ेगा प्रोमोटर होता है थी। जितना भी Sys Regulatory element है आपको क्या-क्या है आपको देखना पड़े जा क्यों क्या से कोस्चिन बहुत सरा आता है तो Transcription Unit देख लिएगा Procariate Transcription का बात करो तो यूकरणीक Transcription में जो कोस्चिन पूछा जाएगा आपको वो हो गया आपका sequential प्रोसेंसिंग का बात करूं तो आरे प्रोसेंसिंग के आपको पढ़ना पड़ेगा प्रोसेंसिंग और यू केरियोर्टिक प्री इमारने यह बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोसेंसिंग के आपको देखना पड़ेगा कि आपका जीन प्रोसेंसिंग और यहां से आता है अशनका पर कि आपको देखना पड़ेगा कि आपका जीनितिक और वोबल हम पाला सिंदेशी जिनितिक कोड्स की था होता है प्रोवर्टिक वचले से अन्टिफ इन टॉक्सीं यहां से देख लिए ठीक है बात करो तो बहुत इंपोर्टेशन क्या होता है यह क्या होता है जरूदेखिएगा इंजाइम पूछ लेगा तो जरूदेखिएगा नहीं समझ पा रहे हैं तो वीडियो देखिएगा इंजाइम फॉर्देशन देखिएगा क्लोनी कैसे होता है बस इंपोर्टेशन नहीं है छोड़ दीजिए प्लान फिजिलोजी को पढ़ने का जरूतनी है आपको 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 नौलेज होना चाहिए कि कैसे बनता है उसके अलाबा एक्सेन पोटेंशियल बहुत इंपोर्ट और जो आपको पढ़ना पढ़ेगा अगर बात करो नर्वस सिस्टम से वह देखने से हो जाता है एंडोक्रान सिस्टम बहुत इंपोर्टेंट यह तो आपको देखना ही पढ़ेगा अगर आपको पता नहीं मेरा e-book है e-book आपको मिल जागा है आपको इंस्टा मुझे में ली जिए अगर आपको चाहिए तो और इंडोक्रान सिस्टम बहुत इंहीं पढ़ेगा और आपको जरॉल जाना है कि पहले Państia कि क्या क्या स्पेसिपिक बाढ़ना है तो मेरा चैनल में अलक्ता में बिंटक्रान सिस्टम सा क्या क्या पढ़ना पढ़ेगा आप लोग जा कर वीडियो देखे लिजेगा चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जुनी जाएगा आपको जरू मिलेगा रिस्पीर्टरी सिस्टम से आपको करूँ नगा एक्सेज़न करवन डॉक्सेट क्या होता है हल्डेन एफक्ट क्या होता है ऑक्सेट सैचुरेशन कार्ब क्या है से उटर क्या है सब को देखना पढ़े हमोनगुलमें का स्ट्रक्चर पढ़ना पढ़ेगा उसके अलावा इतना इन्पोट्टिंट है अगर बात करूं कार्डियो हस्क्ला सिस्टम में जो कोर्षिन पूच्छे आता है वहर साल एक ही जागा सा कूच्छे वह साल कोश्छे नहीं भी आता है तो पढ़ लिजिए कोई यहां पर दिखना पढ़ेगा यहां पर भूस सरे फिल्टर से लिए इं वाहिएगा पड़ना पढ़ेगा शच्या काउस्मेटिबढ विए यहां पढ़ना पढ़ना से उसके अलाबा आपको पढ़ना पढ़ना पढ़ने से यह भी बहुत इंप्टेन होता है अब अब आपको पढ़ने चीजिए यह पूरा यहाद यह पर लीजिए तक यह पर नाब ठीक है यह बायाम छोड़ भी दिए कोई दिक्कत नहीं पॉपुलेस्ट ने चक्तम छोड़ने का सवाल नहीं यह अच्छा से पढ़िएकट ठीक है यह ठीक है यह पर उतना देखने के जरुद नहीं एक बर पड़ किजिए गा यहां से टॉपिक हो जाएगा ठीक है उसके वाला इब ब्रच्ट पढ़ने का है तो बहुत इंपॉर्टेंट पढ़ना ही पढ़ेगा इसको छोड़ने का कोई सब नहीं पर नहीं पर एक चीज और आता है वह होगी आपका जियोग्राफिकल टाइम सके जहां से कोशिन आता है तो यह जरूर्द देखके जाएं यहां दोस्तों लोग जेगर अपको जोड़ने का कोई सवाल नहीं होता है तो यह मैं बता दिया आपको जोलाजी एंटरास एक्जाम के लिए पार्थ फेंटेंटे से क्या क्या पढ़ना है जरूर्ब पढ अधर फूर्ब फेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें